Toilet या Bathroom बनवाते हुए अक्सर हम कुछ ऐसी गलतियां करते हैं जिसका खामियाजा हमें बाद में भुगतना पड़ता है। तो अगर आप होम ओनर हैं और अपने घर में Bathroom या Toilet बनवाने जा रहे हैं तो पहले आप ये वीडियो जरूर देखें, क्योंकि आज इस वीडियो में Toilet की कंस्ट्रक्शन को लेकर आपको 18 ऐसी बातें पता चलेंगी जो शायद आप न तो जानते होंगे और न ही आपको कोई बताता है। तो वीडियो में बने रहें और वीडियो शुरू करने से पहले बस मैं आपसे एक ही गुजारिश करना चाहूंगा कि भले ही आप हमारे चैनल के साथ जुड़े या ना जुड़े, पर वीडियो को लाइक जरूर करें। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए ज़्यादा समय न खराब करते हुए आज की ये वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहली टिप है Toilet साइज को लेकर। आप हमेशा ध्यान रखें कि आपके जो Toilet का मिनिमम साइज है वह चार बाई पाँच फीट से कम नहीं होना चाहिए और Bathroom का पाँच बाई पाँच फीट से कम, ताकि आप इसमें अच्छे से नहा सको और कपड़े वगैरह धो सको। और अगर आप अटैच Toilet Bathroom बना रहे हो तो फिर आपके अटैच Toilet Bathroom का मिनिमम साइज पाँच बाई सात फीट से कम नहीं होना चाहिए और Toilet की हाइट आप सात से आठ फीट तक ही रखें, चाहे आप अटैच Toilet Bathroom बना रहे हो या separate. सात से आठ फीट हाइट Toilet के लिए इनफ रहती है। और मेन स्लैब के नीचे आप Toilet की स्लैब भी अलग से दें, ताकि जो आपका मेन स्लैब और Toilet slab के बीच का गैप बचे उसे आप स्टोरेज के लिए यूज कर सको। तो इस बात का आप हमेशा ध्यान रखें, जो अक्सर लोग भूल जाते हैं और Toilet की दीवार की हाइट पूरी मेन स्लैब तक दे देते हैं और ये स्टोरेज की जगह वेस्ट कर देते हैं। तो ये बात आप हमेशा ध्यान रखें Toilet बनाने से पहले। सेकंड, Toilet construction बेसिकली दो तरह की होती है, एक अटैच्ड यानी कि कंबाइंड, जिसमें Toilet और Bathroom एक ही जगह में होते हैं, और एक separate, Toilet और Bathroom अलग-अलग बनाए जाते हैं। और जगह की कमी के कारण अटैच Toilet Bathroom बनाना एक बेस्ट सॉल्यूशन है। पर इन दोनों के ही अपने अपने फायदे और नुकसान हैं। जैसे अगर कंबाइंड Toilet Bathroom को देखें तो इसका फायदा ये होता है कि एक तो इसमें जगह की जरूरत कम होती है, दूसरा अल्टीमेटली आपका पैसा बचता है। पर नुकसान ये रहता है कि अगर घर में लोग ज़्यादा हैं तो एक के Toilet जाने पर दूसरे को नहाने के लिए भी वेट करना पड़ता है। पर अगर आप Bathroom और Toilet separate बनाते हैं तो किसी को भी वेट नहीं करना पड़ता। पर separate Toilet Bathroom बनाने में आपकी जगह भी ज़्यादा लगती है और अल्टीमेटली कॉस्ट भी बढ़ जाती है। तो इसका आप एक सोल्यूशन कर सकते हैं, अगर आपका बजट अच्छा है तो आप एक अटैच Toilet बनाएं और एक separate, इससे सभी डिसएडवांटेजेस दूर हो जाएंगी, पर आपका पैसा लगेगा। Tip number three, always divide bathroom in two zones, dry और वेट जोन। मीन्स अक्सर हम क्या करते हैं कि जैसे ये Toilet का प्लान है तो इसमें हम Toilet एकदम पीछे कर देते हैं, बीच में नहाने की जगह फिर वॉश बेसिन लगा देते हैं। ऐसे में होता क्या है कि दिन भर में हम Toilet का काफ़ी बार यूज करते हैं और ऐसे में हमें वेट एरिया से होकर जाना पड़ता है, जो कई बार गिरने की वजह से चोट लगने का कारण भी बन सकता है।
अब मैं बताता हूं कि आप Bathroom को कैसे प्लान कर सकते हो। पहले आपको Bathroom दो सेपरेट एरिया में डिवाइड करना है, वेट जोन और ड्राई जोन में। वेट जोन में सिर्फ नहाने का एरिया होगा और बाकी एरिया ड्राई जोन में रहेगा, जहां हम फ्रिक्वेंटली आते जाते रहेंगे, क्योंकि नहाने का एरिया एक दिन में एक ही बार यूज होता है, पर कमोड और वॉश बेसिन दिन में कई बार यूज होते हैं। तो आप ऐसे प्लान कर सकते हो, मान लो ये आपका Bathroom का गेट है, यहाँ बिल्कुल सामने बाथ एरिया रख लो तीन फीट तक, तीन फीट में कमोड और डेढ़ फीट में वॉश बेसिन। और हाँ, बाथ एरिया का लेवल भी आपका ड्राई एरिया से डाउन होना चाहिए ताकि पानी बाहर ना आए, और ड्राई जोन भी घर की फ्लोरिंग से कम से कम डेढ़ इंच डाउन होना चाहिए। मैंने सिर्फ आपको आइडिया दिया है, बाकी आप अपने हिसाब से प्लान करें, पर Bathroom को हमेशा दो जोन में जरूर डिवाइड करें। फोर्थ, आपको ध्यान रखना है Toilet सीट का। आपको अपने Toilet में कौन सी सीट लगानी है ये आप पहले ही डिसाइड करें, क्योंकि अगर आपको वॉल माउंटेड Toilet सीट लगवानी है तो उसका फ्लश टैंक दीवार में इंस्टॉल किया जाता है वॉल कंस्ट्रक्शन के समय ही, जो ज्यादातर लोग भूल जाते हैं और बाद में दीवार को छेनी हथौड़े से तोड़कर टैंक इंस्टॉल करवाते हैं, जिससे टाइम तो खराब होता ही है, अल्टीमेटली आपकी कंस्ट्रक्शन कॉस्ट भी बढ़ती है। और अगर आपको वेस्टर्न या इंडियन सीट लगानी है तो उसका पीवीसी का पॉइंट कहाँ देना है ये भी प्लम्बर को तभी पता लगेगा जब उसको मालूम होगा कि आप कौन सी सीट लगवाने वाले हैं। वैसे वॉल माउंटेड थोड़ा अच्छा रहता है ब्यूटी और क्लीनिंग के एस्पेक्ट से, पर थोड़ा महंगा पड़ता है। अगर आपका बजट अच्छा है तो फिर आप इसके साथ जा सकते हैं। तो इस बात का भी आप ध्यान रखें और अपनी Toilet सीट पहले ही डिसाइड करें। नंबर फाइव, बहुत से लोगों के मन में एक सवाल होता है कि क्या हम Septic Tank के ऊपर Bathroom या Toilet बना सकते हैं और Septic Tank पर डायरेक्ट Toilet बनाकर Toilet का कनेक्शन डायरेक्ट Septic Tank में कर सकते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि अगर आप जगह की कमी के कारण ऐसा करने की सोच रहे हैं तो आप आधे Septic Tank के ऊपर Toilet बना सकते हैं, पूरे टैंक पर नहीं। Septic Tank का main hole खुला रहना चाहिए ताकि एक या दो साल बाद इसकी अच्छे से क्लीनिंग की जा सके। और सेकंड, डायरेक्ट Toilet स्लज या वेस्ट का कनेक्शन Septic Tank में बिल्कुल ना करें, नहीं तो पूरे घर में हमेशा स्मेल भरी रहेगी। वैसे जहां तक हो सके Septic Tank बिल्कुल सेपरेट ही रखना चाहिए। नंबर सिक्स है वेंटिलेशन। आपको Toilet में वेंटिलेशन का भी खास तौर पर ध्यान रखना है, क्योंकि अगर आपके Bathroom में प्रॉपर वेंटिलेशन नहीं होगा तो न ही आपके Bathroom में सनलाइट आएगी और न ही हवा आएगी और Bathroom की अनप्लीजिंग स्मेल बाहर नहीं निकल पाएगी, जिससे एक पर्सन के Toilet यूज करने के अगर तुरंत बाद दूसरे आदमी को Toilet यूज करना पड़ जाए तो उसे अच्छा फील नहीं होगा, उसे बहुत ज्यादा स्मेल आएगी। इसीलिए Toilet या Bathroom में प्रॉपर वेंटिलेशन का भी खास ध्यान रखें। नंबर सेवन है वाटर प्रूफिंग, जो Toilet में करवाना बहुत जरूरी होता है, पर ज्यादातर लोग इसे छोड़ देते हैं। तो ऐसे में Toilet के फ्लोर और दीवारों से दूसरे कमरे में भी सीलन जाने लगती है। इसीलिए चारों दीवार पर बहत्तर इंच तक की हाइट पर कम से कम वाटर प्रूफिंग जरूर करवानी चाहिए और आपको शॉवर से ऊपर तीन इंच तक की हाइट तक तो वाटर प्रूफिंग जरूर करवानी होती है। तो इस बात का भी आप खास ध्यान रखें और वाटर प्रूफिंग को अवॉइड ना करें।
नंबर एट है फ्लोरिंग वर्क। हमेशा घर की फ्लोरिंग करते हुए Bathroom या Toilet की फ्लोरिंग छोड़ दी जाती है, क्योंकि उसे घर की फ्लोरिंग से डाउन रखना होता है ताकि Bathroom का पानी घर में न घुसे और प्लम्बिंग पाइप की फिटिंग करनी होती है। तो plumbing work के बाद ही Toilet में फ्लोरिंग करनी होती है। दूसरा, अगर फ्लोरिंग और वॉल टाइल्स की बात करें तो पहला तो जहां तक आपको वॉल टाइल्स लगवानी है वहां तक आपको दीवार का प्लास्टर रफ रखना है ताकि इससे टाइल अच्छे से चिपक कर एक अच्छा बॉन्ड बना सके। सेकंड, Toilet फ्लोरिंग के लिए आपको कभी भी ज्यादा शाइनी और ग्लोसी टाइल्स नहीं लगानी चाहिए। हमेशा Bathroom फ्लोर में एक एंटी स्किड टाइल्स ही लगवानी है जिसमें फिसलन कम होती है, क्योंकि ज्यादातर Bathroom का फ्लोर हमेशा गीला रहता है जिसमें फिसलने के चांस ज्यादा होते हैं और खासकर बच्चों के लिए। तो इस बात का भी आप हमेशा ध्यान रखें कि Bathroom में हमेशा एंटी स्किड टाइल्स ही लगवानी है और वो भी प्रॉपर स्लोप में। Number nine, door and windows. आप Bathroom में विंडो का मिनिमम साइज डेढ़ बाय दो या दो बाय दो का जरूर रखें, इससे कम विंडो का साइज ना रखें एक प्रॉपर वेंटिलेशन के लिए। और विंडो ग्रिल पर बाहर से जाली भी जरूर लगवाएं ताकि बाहर से मच्छर अंदर ना पाए। और सेकंड, अगर आप वुडन डोर लगवाने वाले हैं तो डोर पर पीवीसी सीट जरूर लगवाएं ताकि यह पानी वगैरह से खराब ना हो। और दरवाजों के पीछे इनफ स्पेस भी जरूर होना चाहिए ताकि जब आप इसे खोलो या बंद करो तो आपका दरवाजा वॉश बेसिन वगैरह से न टकराए। तो डोर और विंडो लगवाते हुए इन बातों का भी विशेष तौर पर ध्यान रखना है। नंबर टेन है संकन स्लैब। ये आपकी संकन स्लैब है। इसके बारे में बस इतना जान लो कि इस संकन स्लैब के बेनिफिट्स बहुत हैं। संकन स्लैब के नीचे से आप Toilet के सभी तरह के टैप्स, सैनिटरी पाइप फिटिंग आसानी से रन कर सकते हो, इसीलिए ये देना बहुत जरूरी होती है। पर ज्यादातर कॉन्ट्रैक्टर इसे अवॉइड करते हैं अपनी थोड़ी सी मेहनत बचाने के लिए। अगर आप Bathroom के नीचे ये संकन स्लैब नहीं देते हो तो फिर आप जो Bathroom की सीट लगाते हो, चाहे वो इंडियन हो या वेस्टर्न, उसके सभी पाइप फिटिंग और ट्रैप को सीट के नीचे अच्छे से रन करने के लिए आपको अपने Bathroom में Toilet सीट को ऊंचा करना पड़ता है, जो दिखने में भी बहुत भद्दा लगता है। तो अगर आप चाहते हो आपका फर्श सब जगह एक जैसा दिखे तो Toilet के नीचे संकन देना न भूलें। नंबर इलेवन, जब भी आपके Toilet या Bathroom की फिटिंग हो रही हो तो आपको उसकी पहले ही वीडियो बना लेनी है ताकि बाद में प्लास्टर होने और टाइल लगाने के बाद Bathroom में कुछ भी एसेसरीज लगाई जाए तो तोड़फोड़ से पाइप वगैरह लीक न हो जाए, क्योंकि अगर आपको पता होगा कि आपकी पाइप फिटिंग कहाँ हुई थी तो आप बड़ी ही केयरफुली अपनी Bathroom एक्सेसरीज को फिट करवा सकते हैं। नंबर ट्वेल्व, जमीन के अंदर आपकी जो भी पाइपलाइन डलेगी वह हमेशा बड़ी डलवाएं, कम से कम छह इंच की, ताकि इन फ्यूचर आपको कोई भी प्रॉब्लम ना आए। और पाइपलाइन के स्लोप का भी अच्छे से ध्यान रखना है ताकि पाइप के साइज और स्लोप की वजह से Toilet वेस्ट को सीवरेज तक पहुंचने में कोई प्रॉब्लम ना हो और लाइन चोक होने का कोई खतरा ना रहे। तो इस बात का भी आप जरूर ध्यान रखें।
नंबर तेरह, अगर आपकी ड्रेनेज पाइपलाइन लंबी है तो आपको कभी भी टी और बैंड यूज नहीं करने चाहिए, नहीं तो आपकी लाइन में पानी बैक मार सकता है और लाइन के चोक होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। यहाँ हमेशा आपको वाईटी और 45 डिग्री बैंड ही यूज करना है, जो कभी भी बैक नहीं मारता। और क्लीन डोर और डोर बैंड को यूज करोगे तो चोकअप लाइन को आसानी से क्लीन कर सकोगे। तो सिंगल Bathroom या अगर लाइन लंबी ना हो तो एल्बो का यूज करना है और लंबी लाइन में वाईटी और 45 डिग्री बैंड का। ये बात हमेशा ध्यान रखना, कभी भी ड्रेनेज पाइपलाइन चोक नहीं होगी और न ही स्मेल आएगी। 14, आप अपने Toilet या Bathroom के वेस्ट वाटर का कनेक्शन डायरेक्ट main hole में ना करें। बीच में एक जीटी यानी कि gully trap main hole से पहले बनवाएं। gully trap एक छोटा सा गड्ढा होता है जो main hole से पहले बनवाया जाता है और gully trap से होकर वेस्ट वाटर main hole में जाता है। अब क्वेश्चन ये है कि जब वेस्ट वाटर जाना ही main hole में है तो gully trap देने की जरूरत क्या है? तो दोस्तों इसका मैं आपको फायदे बता देता हूं। पहला तो gully trap में हमेशा पी ट्रैप लगाया जाता है जिसमें थोड़ा पानी हमेशा रहता है और जो पानी main hole की स्मेल वापस नहीं आने देता। दूसरा, अगर गलती से आपकी लाइन में कुछ कचरा चला जाए जैसे शैम्पू के पाउच या बाल वगैरह, उसे भी आप इजीली gully trap से साफ कर सकते हैं और इसे कोई भी साफ कर सकता है क्योंकि ये main hole से साफ होती है। इसमें आप वॉश बेसिन का, नहाने का, बारिश के पानी का और किचन के पानी का कनेक्शन कर सकते हैं। तो gully trap भी एक बेस्ट ऑप्शन है, जरूर दें। नंबर 15, फ्लोरिंग से पहले आपकी सभी प्लम्बिंग लाइन फिक्स होनी चाहिए और सभी प्लम्बिंग पाइप आपको प्लिंथ बीम के नीचे से लेने हैं, न कि प्लिंथ बीम को तोड़कर उसमें से। ज्यादातर लोग ये गलती करते हैं और प्लिंथ बीम को तोड़कर उसमें से अपनी प्लम्बिंग लाइन लेते हैं, जो एकदम गलत है। इससे घर की स्ट्रेंथ कम हो जाती है। तो इस बात का भी आपको खास ध्यान रखना है कि आपका प्लम्बर सभी लाइन प्लिंथ बीम के नीचे से ही ले। नंबर 16, जहां भी आपके टैप और क्लोसेट आएंगे, मीन्स जिस दीवार पर आपके सभी टैप लगेंगे वह दीवार आपकी 9 इंच की होनी चाहिए, क्योंकि जो पाइप के लिए दीवार में झीरी काटी जाती है वह 2 से 2.5 इंच की होती है। तो 9 इंच की दीवार इसे आसानी से रेजिस्ट कर लेती है, पर 4 इंच की दीवार में शुरू में तो नहीं पर कुछ समय बाद जरूर दिक्कत आने लगती है। 9 इंच वॉल का एक बेनिफिट और है, वो ये कि आपका गीजर कितना भी हैवी हो उसे आप आसानी से 9 इंच वॉल पर फिक्स कर सकते हैं। 4 इंच वॉल में अगर ज्यादा हैवी गीजर फिक्स करोगे तो आपकी दीवार में क्रैक्स आ जाएंगे, जिससे अल्टीमेटली आपके प्लास्टर, पेंट और टाइल का पैसा बर्बाद होगा। तो इस बात का भी आप खास ध्यान रखेंगे कि आपकी टैब वाली दीवार 9 इंच की ही हो, बाकी 4 इंच की भी होंगी तो चल जाएंगी। नंबर 17, अगर आपको एक अच्छा Toilet बनाना है तो आप D four flushing toilet seat use कर सकते हो। इसकी सबसे अच्छी बात यह होती है कि इसमें जब आप पानी फ्लश करते हो तो पानी सीट के चारों ओर घूमकर आपके वेस्ट को ड्रेन ऑफ करता है, जो काफी अच्छा रहता है। तो एक बेटर Toilet के लिए आप D four flushing toilet seat use कर सकते हो। और लास्ट पॉइंट ये है कि आपको प्लम्बिंग फिटिंग होने के तुरंत बाद अपने सभी पीवीसी पाइप्स और पॉइंट पर एंड कैप लगाकर इन्हें बंद कर देना है, ताकि इनमें किसी भी तरह की सीमेंट या बजरी न जा पाए, नहीं तो ये ब्लॉक हो जाएंगे और इन्हें क्लीन करने में काफी परेशानी होगी। और एक बार प्लम्बिंग फिटिंग कंप्लीट होने के बाद फिनिशिंग करवाने से पहले एंड कैप लगाकर इन्हें अच्छे से पानी से फुल कर लें, ताकि अगर कभी पाइपलाइन में कोई लीकेज वगैरह हो तो उसका पहले ही पता चल जाए। नहीं तो अगर एक बार टाइल्स और पेंट वगैरह का काम कंप्लीट हो गया और बाद में आपको कोई लीकेज वगैरह देखने को मिलती है तो फिर आपको सब तोड़ना फोड़ना पड़ेगा, जिससे अल्टीमेटली आपका पैसा बर्बाद होगा और इतना नुकसान होगा कि आप सोच भी नहीं सकते। इसीलिए ये काम जरूर करें, अपनी फिनिशिंग से पहले ही लीकेज वगैरह को अच्छे से चेक कर लें। ओके फ्रेंड्स, तो ये 18 पॉइंट आप अपना Toilet या Bathroom बनवाते हुए जरूर कंसीडर करें। वीडियो काफी लंबी हो गई है, पर I hope कि दी गई जानकारी आप लोगों के लिए जरूर यूजफुल रहेगी। बस इस सब के लिए मैं आपका एक फेवर चाहूंगा कि आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। अगर आपकी कोई क्वेरी हो हाउस कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड तो आप हमें हमारे टेलीग्राम चैनल पर डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं, आपको तुरंत रिप्लाई दिया जाएगा। और टेलीग्राम ग्रुप का लिंक नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में है। तो वीडियो में यहाँ तक बने रहने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद guys. So see you in the next video lecture with more interesting topic. Till then, thanks for watching and have a nice day.